हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी। उम्मीद आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। आपका SSC bank class में स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम अपना एक नया टॉपिक करने वाले हैं। जैसे कि हमने पिछले टॉपिक में किया था वॉइस का टॉपिक, हमने वॉइस का पूरा चैप्टर हमने पढ़ा था, इंग्लिश के जो रिलेटेड है। वॉइस कौन से कौन से होते हैं, एक्टिव वॉइस, पैसिव वॉइस, किस किस का एक्टिव से पैसिव नहीं बनता, और सारी चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें उसमें पढ़ी थी। तो जिन्होंने भी वो वीडियो नहीं देखी है तो इस वीडियो के बाद में आप वो वीडियो एक बार जाके ज़रूर देखना, ताकि आपके जो वॉइस और से जो क्वेश्चन आते हैं वो एक भी गलत ना हो। और ये गारंटी की बात है कि अगर आपने वहाँ से वॉइस पढ़ लिया तो आपके एग्ज़ाम में कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। आपके वॉइस से हर एक क्वेश्चन, जो भी क्वेश्चन एग्ज़ाम में आएगा, आप हर एक क्वेश्चन बिल्कुल सही करके आओगे। और उस चैप्टर के बाहर, उस नोट्स के बाहर में वॉइस से कोई भी क्वेश्चन नहीं मिलेगा आपको। तो ये बहुत अच्छी बात है अगर आप कर लेते हैं तो। उसके बाद में चलो ये नया चैप्टर स्टार्ट करते हैं। नया चैप्टर का नाम है प्रोनाउन। अब देखिए प्रोनाउन, प्रोनाउन क्या होता है सबसे पहले वो जानना स्टार्ट करते हैं। प्रोनाउन चैप्टर का नाम है प्रोनाउन। प्रोनाउन अब देखिए प्रोनाउन के अंदर सबसे पहले प्रोनाउन की डेफिनेशन। प्रोनाउन की डेफिनेशन क्या होती है? A word which replace a noun to avoided its repetition. यानी बार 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 कोई नाउन आ रहा है, जैसे हम लिखते हैं राम इज़ ए बॉय, फिर लिखें Ram is hard work working man, फिर उसके बाद और कुछ लिखें और कुछ लिखें, राम राम क्या हो रहा है, रिपीट हो रहा है, रिपीट हो रहा है। अब इसी रिपीटेशन को अवॉइड करने के लिए हम क्या करते हैं, प्रोनाउन का यूज़ करते हैं। राम की जगह पे हम ही प्रोनाउन लगा देंगे, ठीक है। तो क्या होगा, a word which replaces a noun, यानी जो नाउन को रिप्लेस करे, टू अवॉइडेड इट्स रिपीटेशन, ताकि वो बार बार नाउन रिपीट ना करना पड़े हमें, इसलिए हम प्रोनाउन का यूज़ करते हैं। सबसे पहले जो हमारे पास प्रोनाउन है वो है पर्सनल प्रोनाउन। कौन सा प्रोनाउन? Personal pronoun. अब पर्सनल प्रोनाउन को देखो क्या होता है personal pronoun. Relate to a person, ये एक पर्सन से रिलेट करता है। किससे रिलेट करता है? एक पर्सन से, ठीक है। अब पर्सन की बात करते हैं, अगर ये पर्सन से रिलेट करता है तो पर्सन कितने टाइप के होते हैं, कौन से कौन से होते हैं, वो देखते हैं। तो देखिए अभी सबसे पहले तो एक चीज़ देख लीजिए आप, ये S C P C O C, ये S C P C O C क्या होता है? इसे बोलते हैं सब्जेक्टिव केस। सब्जेक्टिव केस, इसे बोलते हैं पोजेसिव केस।
इसे बोलते हैं ऑब्जेक्टिव केस। ठीक है, तो तीन केस हो गए आपके पास, subjective case, possessive case, objective case. तो तीनों केस में हमारे कौन से कौन से प्रोनाउन, कौन से कौन से वर्ड यूज़ होते हैं, प्रोनाउन यूज़ होते हैं, वो देखेंगे। और एक साथ एक चीज़ और देख लीजिए, तीन तरह के नाउन प्रोनाउन होते हैं, पर्सनल प्रोनाउन तीन तरह के होते हैं। कौन सा? पहला तो है फर्स्ट पर्सन। क्या है पहला? फर्स्ट पर्सन। दूसरा है सेकंड पर्सन, दूसरा है second person, and third one is third person. अब first person, second person, third person क्या होता है वो देखते हैं। अब देखो हम बोलते हैं आई, आई मीन्स मैं खुद, है ना। माई, माई मीन्स मेरा, मी, मी मीन्स मैं। अब देखो आई तो सब्जेक्टिव केस है, सब्जेक्ट की तरह यूज होता है आई, I am a boy, subject की तरह यूज होगा। जहाँ पे भी पोजेशन दिखाना होगा, दिस इज माई कार, किसकी कार? माई, ठीक है, पोजेसिव केस हो जाएगा। जहाँ पे भी ऑब्जेक्ट के लिए अगर प्रोनाउन यूज करना पड़ेगा उस टाइम पे हम मी यूज करेंगे, ठीक है, उस टाइम हम क्या यूज करेंगे? मी। अब देखो फर्स्ट पर्सन, फर्स्ट पर्सन वो होता है जो हम या मैं, हम या मैं, जो भी स्पीकर होता है, मेनली क्या होता है? स्पीकर। स्पीकर, स्पीकर क्या होता है? फर्स्ट पर्सन, ठीक है। अब देखो आई वी, ये दोनों ही क्या स्पीकर है, मतलब जो बोलने वाला है वही बोल रहा है, आई मी, है ना, ये हो गया फर्स्ट पर्सन। और आई मी, सॉरी आई और वी, आई और वी दोनों क्या हो गए? फर्स्ट पर्सन। पर आई और वी दोनों सब्जेक्टिव केस है। अगर हम आई की बात करें तो ये सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब लेता है, आई के साथ में क्या लगता है? एम, सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब। ये प्रेजेंट इंडेफिनेट और प्रेजेंट परफेक्ट के साथ में प्लूरल हेल्पिंग वर्ब लेता है। ये आप लोगों के लिए नई चीज़ होगी कि ये प्लूरल हेल्पिंग वर्ब कब लेता है, जब भी प्रेजेंट इंडेफिनेट हो, प्रेजेंट परफेक्ट हो, तो ये क्या लेता है? Plural helping verb, plural helping verb लेता है, ठीक है। ये चीज़ ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट चीज़ है। उसके बाद में देखिए अगर हम वी की बात करें तो वी क्या है? प्लूरल हेल्पिंग वर्ब लेता है। वी क्या है? प्लूरल हेल्पिंग वर्ब लेता है। जैसे वी आर गोइंग, वी के साथ में क्या लगा? आर, आर क्या है? प्लूरल हेल्पिंग वर्ब, ठीक है, प्लूरल हेल्पिंग वर्ब लेता है।
बाकी देखो अब आगे अगर हम बात करें पॉजेसिव की, अब देखो जब भी हमें पोजेशन दिखाना होता है ना तो आई के साथ में तो माई पोजीशन दिखा देता है, यानी मेरा पोजीशन कौन दिखाएगा? माई। और वी का पोजीशन कौन दिखाएगा? अवर, यानी हमारा। हम ये बोलते हैं अगर मेरा घर है तो क्या बोलूँगा? माई होम, मेरा घर, ये पोजीशन मेरा था। अगर मैं बोलूँगा हमारा घर है तो क्या बोलूँगा? आवर होम, आवर होम, यानी पोजीशन के लिए अवर यूज़ होगा, माई यूज़ होगा। ऑब्जेक्टिव केस की अगर बात करें तो मी यूज़ होगा और अस यूज़ होगा, ठीक है, मी यूज़ होगा और अस यूज़ होगा। ये था फर्स्ट पर्सन, ये सारा क्या था? फर्स्ट पर्सन, ठीक है। अब देखिए एक चीज़ और बता देता हूँ, आई का ही प्लूरल वी होता है, आई का ही प्लूरल क्या होता है? वी, ठीक है, ध्यान रखना। यहाँ आ जाते हैं सेकंड, सेकंड देखो फर्स्ट पर्सन क्या था? स्पीकर। सेकंड पर्सन कौन है? लिसनर, जो आपकी बातें सुन रहा है वो क्या होंगे? सेकंड पर्सन होंगे। जो आपकी बातें सुन रहा है, लिसनर है, वो सेकंड पर्सन होगा। अब देखिए यू, यू सिंगुलर भी हो सकता है, प्लूरल भी हो सकता है। यू दोनों तरह ही काम करता है, सिंगुलर भी हो सकता है, प्लूरल भी हो सकता है, यानी प्लूरल हेल्पिंग वर्ब लेगा। यू कौन सी हेल्पिंग वर्ब लेगा? प्लूरल, ठीक है। यू हमेशा याद रखना प्लूरल हेल्पिंग वर्ब लेगा। यू का पॉजिटिव केस होगा योर, ठीक है। यू का पॉजिटिव केस क्या होगा? योर, और ऑब्जेक्टिव केस यू। ये चीज़ भी ध्यान रखना, सब्जेक्टिव केस भी यू, ऑब्जेक्टिव केस भी यू, ठीक है। और सेकंड पर्सन यानी लिसनर, और दोनों सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव केस यू और पॉजिटिव केस योर, और यू आपका हेल्पिंग वर्ब कौन सी लेता है? प्लूरल। उसके बाद में बात करते हैं थर्ड पर्सन की। थर्ड पर्सन यानी जो ना स्पीकर है ना लिसनर है, जिसके बारे में थर्ड पर्सन है, किसी और की बात हो रही है, है ना, जिसके बारे में बात हो रही है। बोलने वाला तो क्या हो गया? स्पीकर, सुनने वाला लिसनर, और थर्ड पर्सन यानी जिसके बारे में भी किसी और के बारे में बात हो रही है वो कौन होगा? Third person. थर्ड पर्सन के लिए जो हमारा सब्जेक्टिव केस होगा वो होगा ही, सी, इट, दे। क्या होगा? ही, शी, इट, दे। जो ही और शी है ना वो तो सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब लेंगे। ही और शी क्या लेंगे? Singular helping verb. इट भी हमारा सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब लेगा, इट भी हमारा सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब लेगा। इन तीनों का प्लूरल है दे होता है। इन तीनों का प्लूरल क्या होता है? दे।
और दे हमारा लेगा प्लूरल हेल्पिंग वर्ब, और दे प्लूरल हेल्पिंग वर्ब लेगा। ही का पोजेसिव केस his होता है, सी का पोजेसिव केस हर होता है, इट का पोजेसिव केस इट्स होता है और दे का पोजेसिव केस देयर होता है। तो ध्यान रखना ये वाला इट्स पोजेसिव केस होगा, ये वाला इट्स पोजेसिव केस नहीं होता। इसका मतलब होता है इट इज़, इसका मतलब होता है इट इज़, ठीक है, ये बात ध्यान रखना आप। सी का पोजेसिव केस हर और सी का ऑब्जेक्टिव केस हर, यानी देखिए सी का जो पोजेसिव केस है और ऑब्जेक्टिव केस है वो सेम है, दोनों ही क्या होंगे, सेम, ठीक है। ही के अलग अलग होंगे, ही का ऑब्जेक्टिव केस हिम होगा, इट का ऑब्जेक्टिव केस इट ही होगा, और दे का देयर और देम, दे का देयर पोजेसिव केस और देम ऑब्जेक्टिव केस, ठीक है। ये हमने तीनों पर्सन के बारे में पढ़ा है। अब देखो किसी भी सेंटेंस के अंदर हम सब्जेक्ट लिखते हैं, सबसे पहले क्या लिखेंगे, सब्जेक्ट। सब्जेक्ट पता चल गया, I, we, I, we, they, he, she, it, ये सारे सब्जेक्ट है। उसके साथ में क्या लगेगी, वर्ब लगेगी। वर्ब प्लूरल भी हो सकती है और सिंगुलर भी हो सकती है। वर्ब प्लूरल भी हो सकती है, सिंगुलर भी हो सकती है। और वर्ब के बाद में हमेशा क्या आएगा, ऑब्जेक्ट। क्या आएगा, ऑब्जेक्ट, या फिर ऑब्जेक्टिव केस। ऑब्जेक्टिव केस लगाएंगे, या तो ऑब्जेक्ट आएगा या ऑब्जेक्टिव केस आएगा, ठीक है। ये बात याद रखना, हमेशा ऑब्जेक्ट वर्ब के बाद में ऑब्जेक्ट आएगा। अगर कहीं पे हमें लगाना पड़ेगा तो ऑब्जेक्टिव केस लगाएंगे वर्ब के बाद, याद रखना है आप सभी। अब देखिए Pronoun के बारे में हमने जाना कि Pronoun होता क्या है, Pronoun क्यों यूज़ होता है, क्योंकि noun का जो रिपीटेशन है उसको अवॉइड करने के लिए। फिर ये जाना कि प्रो पर्सनल जो Pronoun है वो क्या होता है, वो एक पर्सन को रिलेट करते हैं। पर्सन कितने टाइप के होते हैं, तीन टाइप के, first person, second person, third person. उसके बाद में फर्स्ट पर्सन हमने जाना क्या होता है, speaker, second person listener, third person कोई भी दूसरा पर्सन, कोई भी और पर्सन जिसके बारे में बात हो रही है, ठीक है। उसके बाद में हमने जाना सब्जेक्टिव केस, पोजेसिव केस और ऑब्जेक्टिव केस, हर एक का प्लूरल केस कौन सा होता है पर्स। उसके बाद हमने जाना कि सब्जेक्ट के साथ में वर्ब आती है और वर्ब के बाद में आता है ऑब्जेक्ट, यानी सब्जेक्टिव केस सबसे पहले और वर्ब के बाद में ऑब्जेक्टिव केस यूज होगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे देखते हैं, ही क्या है, सब्जेक्ट है, ही क्या है, सब्जेक्ट है। कोल्ड क्या है, वर्ब है।
और ही, अब ही तो नहीं आएगा क्योंकि सब्जेक्टिव केस तो आएगा नहीं, क्या आएगा? ऑब्जेक्टिव केस, यानी ऑब्जेक्ट आएगा, हिम आ जाएगा। ही कॉल्ड हिम, तो ये ऑब्जेक्ट आ गया। समझिए क्यों आया, क्योंकि वर्ब के बाद में ऑब्जेक्टिव केस आता है, सब्जेक्टिव केस नहीं आता। बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, बहुत ही इंपॉर्टेंट। अगर हम सेकंड एग्जांपल की बात करें, द टीचर, द टीचर क्या हुआ? सब्जेक्ट, ठीक है। स्कोल्डेड, स्कोल्डेड क्या हुई? वर्ब। आई, आई तो नहीं आएगा क्योंकि आई तो सब्जेक्टिव केस है, तो आई की जगह पे क्या आएगा? मी, मी बिल्कुल सही हो जाएगा, ऑब्जेक्टिव केस है, ठीक है, बिल्कुल सही। अब इसी के साथ में कुछ चीज़ें और भी ध्यान से देखनी है। वो चीज़ क्या होती है? वो चीज़ ही है प्रीपोजिशन और ऑब्जेक्टिव केस। प्रीपोजिशन और ऑब्जेक्टिव केस। देखिए प्रीपोजिशन के बाद में हमेशा ऑब्जेक्टिव केस आता है, प्रीपोजिशन के बाद में हमेशा ऑब्जेक्टिव केस आता है। इस चीज़ को गांठ बांध लो, बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में, रेयरली ऐसा एग्जाम होता होगा जहाँ से इस टॉपिक से और इस टॉपिक से क्वेश्चन और यहाँ से क्वेश्चन ना हो, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि प्रीपोजिशन के बाद में आपका ऑब्जेक्टिव केस आता है। अब प्रीपोजिशन देखिए कैसे, पॉजिटिव प्रीपोजिशन भी होते हैं, कई नेगेटिव प्रीपोजिशन भी होते हैं। कैसे? लाइक, लाइक क्या है? प्रीपोजिशन है पर पॉजिटिव, ठीक है। With, together with, along with, together with, like with, together with, along with, ये क्या है? पॉजिटिव प्रीपोजिशन। नेगेटिव प्रीपोजिशन होते हैं unlike, without, except, but and not, ठीक है, सेम। ये क्या होते हैं? आपके नेगेटिव प्रीपोजिशन होते हैं। पता चला प्रीपोजिशन के बाद में ऑब्जेक्टिव केस आता है। एग्जाम्पल देखते हैं, टू दे। अब दे क्यों नहीं आया? दे इसलिए नहीं आएगा क्योंकि दे तो सब्जेक्टिव केस होता है, टू प्रीपोजिशन और प्रीपोजिशन के बाद में ऑब्जेक्टिव केस यानी देम आएगा, तो देम सही होगा। The question are easy, the question are easy, बाकी तो सही है। Between she and me, between she, she की जगह पे हर आएगा क्योंकि बिटवीन क्या है? प्रीपोजिशन, प्रीपोजिशन के बाद में ऑब्जेक्टिव केस, इसीलिए हर आएगा। And me, there is no conflict between her and me, there is no conflict. Rakhi distributed the toffees between she नहीं आएगा, हर आएगा क्योंकि बिटवीन प्रीपोजिशन है, her and me. He like I, like क्या है? प्रीपोजिशन, उसके बाद में ऑब्जेक्टिव केस यानी मी की जगह पे, सॉरी आई की जगह पे मी आ जाएगा, हैव की जगह पे हैज़ आ जाएगा। अब ये क्यों बदला? क्योंकि हमें पता है आई के साथ में तो हैव आता है, आई के साथ में हैव आता है, और मी अगर आ गया तो मी के साथ में हैज़ आ जाएगा, मी के साथ में हैज़ आ जाएगा। आई के साथ में हैव आता है, ठीक है, पर मी अगर आ गया तो मी के साथ में हैज़ आ जाएगा, हैव की ज़रूरत नहीं है। तो me has done the work, he likes, he like me. अब देखिए आपको ये पता करना है कि मी के साथ में हैज़ कैसे आया। दोबारा बता देता हूँ एक बारी, कुछ बच्चों को समझ नहीं आया होगा। मी के साथ में हैज़ क्यों आया, हैव क्यों नहीं आया। एक्चुअली क्या होता है बेटा, जो ऑब्जेक्टिव केस होता है ना, जो भी ऑब्जेक्टिव केस होता है उसके अकॉर्डिंग तो वर्ब लगती ही नहीं, उसके अकॉर्डिंग तो वर्ब आती ही नहीं। वर्ब हमेशा सब्जेक्टिव केस के अकॉर्डिंग आती है, वर्ब हमेशा सब्जेक्टिव केस के अकॉर्डिंग आती है। और यहाँ पे मी आने के बाद में मी तो ऑब्जेक्टिव केस हो गया, मी तो ऑब्जेक्टिव केस हो गया, सब्जेक्टिव केस क्या है, ही, इसीलिए ही की वजह से यहाँ पे क्या आया, हैज़। ही के साथ में क्या लगेगा, हैज़। ठीक है, ये बात ध्यान रखना आप कि ऑब्जेक्टिव केस के अकॉर्डिंग तो वर्ब आती ही नहीं, सब्जेक्टिव केस के अकॉर्डिंग आती है, सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आती है। सब्जेक्ट ही हो गया, ही हो गया तो हैज़ आ जाएगा, सो वो सही होगा। अब example number next, she expect they, they की जगह पे क्या आ जाएगा, देम, क्योंकि एक्सपेक्ट क्या है आपका, एक्सपेक्ट क्या है बताओ, वेरी गुड, एक्सपेक्ट है आपका प्रीपोजिशन, एक्सपेक्ट आपका प्रीपोजिशन है, एक्सपेक्ट आपका प्रीपोजिशन है। अगर दे नहीं रहा, अगर दे नहीं आया तो दे के साथ में आर भी नहीं आएगा, दे के साथ में आर भी नहीं आएगा, और देम की वजह से वर्ब लगेगी नहीं क्योंकि ऑब्जेक्टिव केस है, तो सी की वजह से लगेगी इज़, सी की वजह से इज़ लग जाएगा। She expect them is allowed to go, she expect them is allowed to go, she expect them is allowed to go. ठीक है, अब उसके बाद देखिए example next, I and not, ये एंड नोट ही तो प्रीपोजिशन है, ये भी तो ध्यान रखना है। एंड नोट क्या है, प्रीपोजिशन है, प्रीपोजिशन के बाद में सब्जेक्टिव केस यानी शी नहीं आएगा, हर आएगा ऑब्जेक्टिव केस। सी के साथ में आर नहीं आता, आई के साथ में आर नहीं आता, इसीलिए आर भी नहीं आएगा, क्योंकि हर के साथ में तो जो हमें वर्ब है वो लगानी ही नहीं, आई की वजह से लगानी है, क्योंकि आई क्या है, सब्जेक्टिव केस, तो आई के साथ में एम आएगा। आ I and not her am invited to the party, ठीक है, बिल्कुल सही। अब देखिए लाइक की वजह से कुछ प्रॉब्लम होती है बच्चों को, वो देख लेते हैं। लाइक क्या होता है, क्यों यूज़ होता है ऐसे। लाइक दो तरीके से यूज़ होता है, एक वर्ब के तरीके से, एक प्रीपोजिशन के तरीके से। वर्ब कई तरीके से जब यूज़ होता है तो इसका मतलब होता है टू एडोर, यानी पसंद करना, लव, अप्रिसिएट, ये क्या होता है लाइक का मीनिंग वर्ब के तौर पे। आई लाइक यू, मैं तुम्हें पसंद करता हूँ, ये क्या है वर्ब, तो यहाँ पे क्या वर्ब की तरह यूज़ हुआ। पर लाइक जो कंपैरिजन के लिए यूज़ होता है की तरह जब हम बोलते हैं, ठीक है, कि कंपैरिजन की तरह यूज़ होता है तो की तरह हम बोलते हैं, वो हमारा प्रीपोजिशन होता है। वहाँ पे प्रीपोजिशन एज ए प्रीपोजिशन हम लाइक को यूज़ करते हैं, ठीक है। अब मैं बोलूँ this watch is like my watch, ये मतलब ये वॉच जो है वो मेरी वॉच की तरह है, है ना, तो यहाँ पे प्रीपोजिशन हुआ, ठीक है, की तरह है, कंपैरिजन प्रीपोजिशन। और प्रीपोजिशन के बाद में ऑब्जेक्टिव केस आता है, तो देखिए ही लाइक, यहाँ पे लाइक क्या है वो देखते हैं। He like I am a teacher, he like, he like I am a teacher, मैं टीचर हूँ, ही लाइक, इसका तो कोई मतलब ही नहीं बना। तो ये क्या है, प्रीपोजिशन है, क्या है, प्रेपोजिशन है। और प्रेपोजिशन के साथ में मी आ जाएगा ऑब्जेक्टिव केस आई की जगह पे, और एम की जगह पे आ जाएगा इज, क्योंकि अब ही की वजह से वर्ब लगेगी, तो he like me is a teacher, ये मेरी तरह एक टीचर है, तो इसका मतलब क्या हुआ, यह मेरी तरह एक टीचर है। बट की बात कर लेते हैं। बट, बट दो प्रकार से यूज़ होता है, एक तो होता है कंजक्शन के तौर पे और एक होता है प्रीपोजिशन के तौर पे। प्रीपोजिशन के तौर पे जब भी कंजक्शन के तौर पे यूज़ होता है तो क्या होता है, जब भी कंजक्शन के तौर पे यूज़ होता है तो कॉन्ट्राडिक्शन होता है। कॉन्ट्राडिक्शन मतलब अलग-अलग चीज़ें दिखाता है, ठीक है, विरोधाभासी बोलते हैं जिसे हम। लेकिन ना, इसका मीनिंग क्या होता है, लेकिन, वहाँ पे इसका मीनिंग होता है लेकिन, ठीक है। और जब प्रीपोजिशन की तरह यूज़ होता है तो इसका मतलब होता है एक्सपेक्ट, के अलावा, के अलावा, ठीक है। अब एग्जाम्पल से देख लेते हैं।
He but they are doing it well. He but, but क्या है? प्रीपोजिशन है, प्रीपोजिशन का यूज़ हो रहा है तो दे की जगह पे देम आ जाएगा क्योंकि ऑब्जेक्टिव केस आएगा, आर की जगह पे इज आएगा क्योंकि ही के अकॉर्डिंग वर्ब लगेगी, सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग वर्ब लगेगी। Doing it well, he but them, he but them is doing it well, ठीक है, ही के अलावा them is doing it well, सही है। अब बात करते हैं सेव की, अब बात कर लेते हैं सेव की। अब देखिए सेव में क्या होता है, सेव वर्ब और प्रीपोजिशन दोनों तरह यूज़ होता है, सेव वर्ब और प्रीपोजिशन दोनों तरह यूज़ हो जाता है। वर्ब और प्रीपोजिशन, वर्ब में क्या होता है, not to spend, not to spend, यानी हम ये नहीं कहते कि अपने पैसे बचा लो, सेव वाटर, वाटर बचा लो, तो ये क्या है, वर्ब की तरह यूज़ होता है। He saved a lot of things, उसने बहुत सारी चीज़ें बचा रखी हैं, ठीक है। पर जब भी ये प्रीपोजिशन के अकॉर्डिंग यूज़ होता है, प्रीपोजिशन की तरह यूज़ होता है, तो इसका मतलब होता है एक्सपेक्ट के अलावा। सेव का मतलब क्या हो जाता है, के अलावा। एग्जाम्पल देखते हैं, Aruchi save I were given the chance. Aruchi save, ये वाला सेव क्या है, प्रीपोजिशन है। जैसे ये वाला सेव प्रीपोजिशन हुआ, जैसे ही ये वाला सेव प्रीपोजिशन हुआ, इसके बाद में सब्जेक्टिव केस की जगह पे क्या हुआ, ऑब्जेक्टिव केस यानी मी आ गया, और मी के साथ में जो वॉज आया है वो आरुचि की वजह से आया है, आरुचि के अकॉर्डिंग तो इसमें वो जाना चाहिए वर की जगह पे। तो आरुचि सेव मी, आरुचि के अलावा मैं was given the chance, was given the chance, ठीक है। अब करते हैं नेक्स्ट। अभी तक तो क्या हो रहा था, subject plus preposition plus objective case, object, ठीक है। अब देखिए अगर सब्जेक्ट वन है, उसके बाद में प्रीपोजिशन आ गया, फिर सब्जेक्ट टू आया और फिर हेल्पिंग वर्ब आएगी। तो सब्जेक्ट टू, यही चीज़ तो अभी तक कर रहे थे कि प्रीपोजिशन के बाद में जो सब्जेक्ट टू है वो ऑब्जेक्टिव केस आएगा और जो भी हेल्पिंग वर्ब है वो सब्जेक्ट वन के अकॉर्डिंग आ जाएगी। अभी तक ये सेम ही चीज़ कर रहे थे। एक और एक एग्जाम्पल और है हमारे पास, वो करते हैं। देखिए, the question is in this chapter is very interesting.
ये थोड़ा सा अच्छा लगेगा आपको, है ना। द क्वेश्चन, ये क्या है? सब्जेक्ट, इन क्या है? प्रीपोजिशन, प्रीपोजिशन के बाद में क्या है? ऑब्जेक्टिव केस, यानी ये तो ऑब्जेक्टिव केस है। तो दिस चैप्टर इज, इज इसकी वजह से तो नहीं लगेगा क्योंकि ऑब्जेक्टिव केस की वजह से तो वर्ब लगती ही नहीं, तो सब्जेक्टिव केस की वजह से लगेगी। सब्जेक्टिव यानी the questions, the questions are very interesting, the questions in this chapter are very interesting. तो अब ये सही हो जाएगा हमारा वर्ड, ठीक है। ये वाला देखो प्रीपोजिशनल फ्रेज। अब देखते हैं कि प्रीपोजिशनल फ्रेज क्या होते हैं। देखिए प्रीपोजिशनल फ्रेज में क्या होता है, वर्ब की थर्ड फॉर्म के साथ में प्रीपोजिशन लगा हुआ होता है। किसकी? वर्ब की थर्ड फॉर्म के साथ में। बहुत सारे एग्जाम्पल आपको मिलेंगे आपकी लाइफ में और बहुत सारे बुक्स में भी, जैसे followed by, assisted by, pleased with, in addition to, in addition to, ये सारे मतलब जैसे हो गए वर्ब की थर्ड फॉर्म के साथ में प्रीपोजिशन भी लगे हुए मिलेंगे, जैसे followed by, assisted by, pleased with, ठीक है। ये सारे क्या है? प्रीपोजिशनल फ्रेज हैं। ये सारे क्या हैं? प्रीपोजिशनल फ्रेज हैं। ये सारे प्रेपोजिशनल फ्रेज हैं। जैसे ये प्रेपोजिशनल फ्रेज हुए तो उसके बाद में क्या आएगा, आप समझदार हो अब कि प्रेपोजिशनल फ्रेज के बाद में फिर से ऑब्जेक्टिव केस आ जाएगा। एग्जाम्पल देखते हैं, the students followed by he has seen the riot. देखो द स्टूडेंट क्या हो गया, सब्जेक्ट हो गया, followed by prepositional phrase, he subjective case की जगह पे ऑब्जेक्टिव केस आना चाहिए क्योंकि प्रीपोजिशनल फ्रेज के बाद में तो ऑब्जेक्टिव केस ही आएगा, तो ही की जगह पे आ गया हिम। अब ही की वजह से तो ये नहीं लगेगा ना वर्ब, वर्ब किसकी वजह से लगेगा, स्टूडेंट्स की वजह से, द स्टूडेंट की वजह से हैव लगेगा, him have seen the riot, ठीक है। अब करते हैं यहाँ पे, कई बारी हमारे पास कंपैरेटिव वर्ड आएंगे, क्या आएंगे, कंपैरेटिव वर्ड, कंपैरेटिव वर्ड। उसमें सब्जेक्ट वन और सब्जेक्ट टू के अंदर कंपैरिजन दिखाया जाएगा और उसके बाद में हेल्पिंग वर्ब लगाई जाएगी, उसके बाद में हेल्पिंग वर्ब लगाई जाएगी। तो हमें ध्यान क्या रखना है, जो भी हेल्पिंग वर्ब आएगी वो सब्जेक्ट वन के अकॉर्डिंग आएगी, सब्जेक्ट केस वन के अकॉर्डिंग आएगी। जो भी हमारी हेल्पिंग वर्ब आएगी वो सब्जेक्ट केस वन के अकॉर्डिंग आएगी।
ठीक है, क्या क्या बताया मैंने कि सब्जेक्ट वन और टू में कंपैरिजन और जो हेल्पिंग वर्ब आएगी वो सब्जेक्ट वन के अकॉर्डिंग। कंपैरिजन वर्ड्स कौन से होते हैं वो देख लेते हैं। कंपैरिजन वर्ड हो गया जैसे as well as, comparison two as much as, comparison three more than, comparison four less than, ठीक है, ऐसे ही वर्ड हमारे पास आएंगे। तो उसके भी एग्जाम्पल देख लेते हैं हम। ये रहा हमारे पास सबसे पहला example, Ram is stranger than Shyam. Stranger नहीं है, स्ट्रॉन्गर है। Ram is stronger than Shyam. तो मैंने अभी अभी बताया था कि राम के साथ में क्या आया, इज़, ठीक है, राम के साथ में इज़ आया, वर्ब आ गई, ठीक है। स्ट्रॉन्गर देन श्याम, श्याम क्या है, सब्जेक्टिव केस। तो अब यहाँ पे आपको ध्यान क्या रखना है कि कंपैरिजन वर्ड जब भी आएंगे तो दोनों क्या आएंगे, सब्जेक्टिव केस आएंगे, दोनों क्या आएंगे, सब्जेक्टिव केस आएंगे, ऑब्जेक्टिव केस नहीं आएगा, ऑब्जेक्टिव केस नहीं आएगा। और उसी के साथ साथ जो हेल्पिंग वर्ब आएगी वो फर्स्ट पर्सन से रिलेटेड होगी, वो फर्स्ट पर्सन से रिलेटेड होगी, ठीक है, बढ़िया। चलो देखिए अब उसके आगे अगर मैं इस एग्जाम्पल की बात करूं, ही एज वेल एज हमारा कंपैरेटिव वर्ड आ गया, मी, मी नहीं आएगा क्योंकि आई आ गया, क्या क्यों, क्योंकि सब्जेक्टिव केस आना चाहिए, मी तो ऑब्जेक्टिव केस है, सब्जेक्टिव केस आना चाहिए, मी तो क्या है, ऑब्जेक्टिव केस है, और उसके साथ में इज रिस्पॉन्डिंग वेल, तो he as well as me, me की जगह पे आई आ जाएगा, इज रिस्पॉन्डिंग वेल, इज क्यों आया, क्योंकि ही की वजह से आएगा सब्जेक्ट वन के अकॉर्डिंग, ठीक है, ये अब सही हो गया।